Hello friends, welcome welcome to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल AR SQUAD के tricks and cheat codes के 830th episode में, और उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। स्टूडेंट्स, अगर आपका JEE Main में स्कोर 60, 70, 80, 90, 100 इस रेंज में अटकता है, अगर आपको अपने स्कोर को इंक्रीज करना है 170, 180 इस रेंज में लेकर के जाना है जिससे कि आपका 98, 99 परसेंटाइल और एनआईटीज आपके जो सिक्योर हो पाए, और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि ये चीज़ किस तरीके से कम टाइम में हो सकता है, तो आपको यहाँ पर टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आप एनरोल कर लो जल्दी से हमारे JEE Main 2024 के Exclusive Tricks कोर्स में। इस कोर्स के थ्रू मैं आपको सिखाऊंगा सारे के सारे tricks, logical and scientific tricks, किस तरीके से आपको एग्जाम टाइम सिनेरियो में उन ट्रिक्स को अप्लाई करना है, किस तरीके से JEE Main के पेपर्स में वो ट्रिक्स लगते हैं, on spot exam time scenario में आपको किस तरीके से ट्रिक्स लगाना है, पूरा का पूरा माइंडसेट डेवलपमेंट आपका होगा। एक स्ट्रक्चर्ड कोर्स है 10 घंटे का, और इस 10 घंटे के कोर्स में आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में भी बेनिफिट मिलेगा और सेकंड अटेम्प्ट में भी जो है बेनिफिट मिलेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सारी डिटेल्स आप जाकर के चेकआउट कर सकते हो और जाकर के एनरोल कर सकते हो। कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमारी टीम को WhatsApp करके उनसे अपने क्वेरीज को सॉल्व करवाने के बाद में आप इस कोर्स के अंदर में एनरोल कर सकते हो। लेकिन एनरोल जरूर से कर लेना, क्योंकि ये कोर्स आपका गेम चेंज कर देगा, आपके JEE Main 2024 में आपको सक्सेसफुल बनाने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। तो देखो यार, यहाँ पे मैंने आपके सामने दोबारा से क्वेश्चंस ले लिया है ग्रेविटेशन चैप्टर से। पिछले कुछ एपिसोड्स में मैं आपको ग्रेविटेशन चैप्टर के एमसीक्यूज दिखा रहा था। आप देखो एपिसोड 288 में, सॉरी 288 बोल रहा हूँ, 828 में, एपिसोड 829 में, और उसके पहले भी, ठीक है, एपिसोड 827 में, राइट। फिर हमारे पास में एपिसोड 826 में लाइन से जो है ग्रेविटेशन के मैंने आप लोगों को बहुत सारे एपिसोड्स कराए। ये वाला भी मैं ग्रेविटेशन का ले रहा हूँ और इसमें भी सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चंस आपको मैंने पिछले एपिसोड में दिखाया था ना। ये जो कंसेप्ट होता है हमारे पास में acceleration due to gravity का, हाइट पे अलग हो जाता है, डेप्थ पे अलग हो जाता है, उसके जो फॉर्मुलाज होते हैं, ग्राफ्स वगैरह होता है, वो सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को कवर कराई। मैं एक बार वापस से रिवाइज करा देता हूँ। अगर हम ऊपर जा रहे हैं, ये हमारा क्या है, सरफेस है अर्थ का, ऊपर जा रहे हैं हाइट एच, नीचे जा रहे हैं डेप्थ डी। फॉर्मूला क्या बनता है हमारा, G dash equals to G upon one plus H by R का होल स्क्वायर। ये तो बनता है हाइट एच पे, और ये होता है हमारा one minus D by R, ये होता है हमारा डेप्थ डी पे, ठीक है। इसमें हम अप्रोक्सीमेशन भी कर सकते हैं। क्या अप्रोक्सीमेशन कर सकते हैं इसमें, अगर मैं इसको उल्टा कर दूं, G dash equals to G into one plus H by R to the power minus two में इसको लिख सकता हूं। और अगर एच की वैल्यू बहुत छोटी है तो G dash equals to G into one minus two H by R, इसको हम इस तरीके से जो है लिख सकते हैं। क्लियर है? इसी के बेस पे सारे क्वेश्चंस हैं। आप देखो JEE Main 2022 में आया, 2022 में आया, और फिर यहाँ पर जो है 2023 में आया, 2023 में आया। पिछले एपिसोड्स में मैंने आप लोगों को दिखाया था 2023 में आए हुए क्वेश्चंस, तो आप देख सकते हो एक ही साल के JEE Main के कितने सारे पेपर में जो है ये सेम क्वेश्चंस जो है देखने को मिलते हैं, और आपके आने वाले 2024 के पेपर में भी ये क्वेश्चन आ सकता है। इसलिए इस कंसेप्ट को जो है आप लोग अभी के अभी जो है पक्का कर लो, राइट। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। एपिसोड नंबर 830 के पहले जितने एपिसोड्स आपको प्लेलिस्ट के अंदर में ऐड होती हुई दिख जाएंगी, और आपको Exclusive Tricks कोर्सेज के लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। अगर आप you know exam दे रहे हो JEE Main 2024 का और भी एग्जाम्स का, तो सबके एक्सक्लूसिव पेड कोर्सेज है जो AR SQUAD के मोस्ट फेमस कोर्सेज चलते हैं, उसमें आप एनरोल कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में, अगर आपको नंबर बूस्ट करने हैं कम टाइम के अंदर में तो ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन देखो, body weight W is projected vertically upwards from earth surface to reach a height above the earth which is equal to 9 times the radius of the earth. The weight of the body at that height will be. So simple सा बात है, हमारे पास फॉर्मूला क्या है, G dash equals to G upon 1 plus H by R का whole square. This is the formula. तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं G dash equals to G upon 1 plus height को लिख सकते हैं 9 टाइम्स are, तो नाइन आर अपॉन आर का होल स्क्वायर। तो ये हमारे पास में क्या हो जाएगा, G dash equals to G upon 1 plus 9 का होल स्क्वायर, राइट। सो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, G dash equals to G upon 100 लिख सकता हूँ। तो ओरिजिनल जो सिचुएशन थी उससे जो हमारा जी डैश का वैल्यू है वो हो जाएगा बाई 100, तो जो वेट है वो भी बाई 100 हो जाएगा। भाई पहले वेट था एम जी और अभी वेट है एम जी डैश, और G dash is G by 100, तो weight will be W by 100। So the answer is A. क्या आपको बात समझ में आ रही है? द आंसर इज यहाँ पर हमारे पास में ए। <clears throat> क्लियर है ना? <coughs> तो ये सेम ही कंसेप्ट के ऊपर में क्वेश्चन है, आप देख सकते हो सिमिलर कंसेप्ट है, वही चीज जो मैंने आपको यहाँ पर बताया, वही चीज जो मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया उसी कंसेप्ट पे क्वेश्चन हमारे पास में JEE Main 2023 का क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी JEE Main 2023 का है, लेकिन उससे पहले मैं आपको JEE Main 2022 के दोनों क्वेश्चन करा देता हूँ ताकि आपको JEE Main 2023 का वाला लास्ट वाला क्वेश्चन करने में और ज्यादा मजा आएगा। तो जैसे इस क्वेश्चन को आप देखो, आपको क्या दिया है, if the acceleration due to gravity experienced by a point mass at a height h above the surface is same as that of the acceleration due to gravity at a depth alpha h, where h is very very less than R E, ठीक है ना, where h is very very less than R E from the earth surface. तो एक्चुअली जो फॉर्मूला होता है ये वाला होता है, बट जब हाइट की वैल्यू बहुत छोटी होती है तो हम ये वाला अप्रोक्सीमेशन फॉर्मूला यूज करते हैं, तो इसी को हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। वही कहने का मतलब है कि हाइट बहुत छोटी है, आप ये वाला फॉर्मूला लगा लो। क्लियर है? सो ये जो फॉर्मूला है हमारा, जो acceleration due to gravity है हाइट एच पे, उसमें ये वाला फॉर्मूला आएगा जो कि है g into one minus two H by R, और वो बोल रहा है कि ये सेम है किससे, डेप्थ में, g into one minus D by R, where depth D by R जो है ना, इसमें डी की जो वैल्यू है वो अल्फा एच है, समझ गए ना। तो यहाँ पर हम डी के जगह अल्फा एच लिख देंगे। So basically this will become g into one minus two H by R equals to g into one minus alpha H by R. क्या आपको समझ में आया बात? समझ गए ना? डी के जगह अल्फा एच लिख दिया, तो अल्फा की वैल्यू क्या होगी? सिंपल हम जब कंपेयर करेंगे अल्फा जो है 2 के बराबर होगा। सो इस क्वेश्चन का जो आंसर है ना वो भी हमारे पास में क्या हो जाएगा, 2 आ जाएगा। मोस्ट सिंपलेस्ट क्वेश्चन, आप देखो JEE Main 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है, कितना सिंपल क्वेश्चन था ये, इसका आंसर हमारे पास में 2 है। 2 is the correct answer for this super easy question. Simple सा बात था, आपको अप्रोक्सीमेशन वाला फॉर्मूला यूज करना था। आप जैसे ही कंपेयर करोगे ये वाला हमारा हाइट के लिए, ये डेप्थ के लिए कंपेयर करते ही आपको जो अल्फा 2 के बराबर यहाँ पर दिख जाएगी। क्लियर है ना? मजा आया ना? नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, <coughs> The height of any point P above the surface of the earth is equal to diameter of the earth. मतलब क्या है, डायमीटर ऑफ अर्थ मतलब हाइट जो है ना वो टू आर के बराबर हो गया, समझ गए। The value of acceleration due to gravity at point P will be, कितना सिंपल क्वेश्चन है, JEE Main 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है। G dash equals to G upon one plus H by R का होल स्क्वायर होता है। एच की जगह आप टू आर डालोगे तो G dash will be equals to G upon one plus two R upon R का होल स्क्वायर। क्लियर है ना। अब आर से आर कटेगा, one point one plus two का स्क्वायर will be three का स्क्वायर नाइन, तो ये हो जाएगा जी अपॉन नाइन। कितना सिंपल था। तो हमारे पास में क्या हो गया इसका आंसर, इसका आंसर हमारे पास में हो गया D, G by nine. Simple है ना। द हाइट जो है वो equal to diameter of the earth था, डायमीटर मतलब ट्वाइस द रेडियस, तो हाइट की जगह टू आर लिख दिया और acceleration due to gravity का वैल्यू निकाल लिया फॉर्मूला से। जब भी आपका हाइट जो है वो रेडियस के कंपेरेबल हो तो ये वाला फॉर्मूला यूज होता है। जब भी आपका हाइट काफी छोटा हो, जैसे यहाँ पे अर्थ के रेडियस से काफी छोटा था, तो ये वाला फॉर्मूला यूज होता है। यही यहाँ पर ट्रिक है। इसको इस क्वेश्चन में आपको JEE Main यही फंसाता है। जब हाइट की वैल्यू बहुत छोटी देगा ये फॉर्मूला यूज करना है, जब हाइट की value radius of the earth के कंपेरेबल है, ठीक है, रेडियस ऑफ द अर्थ से आधा है, वन थर्ड है, कंपेरेबल है, ठीक है, तो उस केस में आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है। क्या आपको बात समझ में आ रही है? ये वाला फॉर्मूला क्लियर है। <clears throat> सो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर टू, सेकंड का आंसर हमारे पास में डी, थर्ड का आंसर हमारे पास में ए, और लास्ट क्वेश्चन हम लोग अभी जो है सॉल्व कर लेते हैं। आप लोग भी मेरे साथ जो इसको सॉल्व करो। Assuming the earth to be a sphere of uniform mass density, weight of a body at a depth d, which is equals to r by 2 from the surface it's of earth, if its weight on the surface of the earth is 200 will be, simple सा बात है यार, देखो g dash की वैल्यू क्या है, g into 1 minus d by r है। डेप्थ के जगह हम r by 2 ले रहे हैं, तो सिंपल सा बात है g dash will be equals to g into 1 minus r by 2 by r, d के जगह r by 2 लिख दिया, तो ये 1 minus 1 by 2 will be half, so g, g dash will be equals to g by 2। तो अगर g की वैल्यू, मतलब अगर अर्थ के सरफेस पे जो भी वैल्यू है नीचे जाएँगे तो g by two हो रहा है, तो ये जो 200 है ये 100 हो जाएगा। सिंपल सा बात है यार, सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल सा आंसर है ऑप्शन डी। समझ गए ना भाई। वेट क्या होता है, mg के बराबर होता है। अगर mg की वैल्यू 200 है तो mg डैश की वैल्यू 100 हो जाएगी ना, क्योंकि g डैश की वैल्यू g बाई टू आ रही है, है ना, गिवन पॉइंट पे जहाँ पे डेप्थ है आर बाई टू। अगर हम अर्थ के सरफेस से आर बाई टू नीचे चले जाएँ, depth equals to R by two नीचे चले जाएँ, तो हमारा जी डैश का वैल्यू जी बाई टू आ रहा है फ्रॉम दिस गिवन फॉर्मूला। तो जी डैश अगर जी बाई टू आ रहा है तो M G dash will be half of M G which is 200 का आधा 100। करेक्ट हो गया ना। सो पहले क्वेश्चन का आंसर 2, सेकंड का डी, थर्ड का ए एंड फिर लास्ट का डी। यहाँ पर जो है आप देखो इतने सारे क्वेश्चंस मैंने आप लोगों को करा दिए। आप बताओ आपको एक और वीडियो चाहिए क्या सिमिलर क्वेश्चंस के लिए? 830 एपिसोड, 820 8 एपिसोड, 829 एपिसोड, तीनों में मैंने आप लोगों को जो है ग्रेविटेशन के क्वेश्चंस कराए। उसके पहले 827, 826 और उसके पहले 825 में भी मैंने आप लोगों को जो है ग्रेविटेशन के क्वेश्चंस कराए। आप लोग कमेंट करके बताओ अगर आपको एक और एपिसोड चाहिए तो मैं एक और एपिसोड आप लोगों के लिए जो है ग्रेविटेशन के क्वेश्चंस के लेके आऊंगा, जिसमें 2023 के मैं आप लोगों के लिए जो है क्वेश्चंस उठाऊंगा। आपको बहुत ज़्यादा मजा आएगा। JEE Main में यार देखो बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं इस टॉपिक से, तो आपको ये टॉपिक एकदम पक्का कर लेना चाहिए। पक्का करने के लिए आप लोग क्या है सीरीज को फॉलो करो, और भी जितने इंपॉर्टेंट हॉट टॉपिक्स है ना वो सारे मैं सीरीज में आपके लिए ले रहा हूँ। आप ट्रिक्स भी सीख रहे हो चीज़ों का, चीट कोड्स भी सीख रहे हो, कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें हो रही है JEE Main के अंदर में वो आप सीख रहे हो, जुगाड़ सीख रहे हो, सॉल्विंग टेक्निक्स आप सीख रहे हो, सब कुछ जो आप इस सीरीज के अंदर में सीख रहे हो। और बाकी Exclusive Tricks कोर्स में जरूर एनरोल करो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है JEE Main 2024 का Exclusive Tricks कोर्स, और भी एग्जाम्स के Exclusive Tricks कोर्स है, सबके लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। माइंडसेट डेवलप करो, आप you know risk management को सीखो, अच्छे से on spot exam time scenario में आप तुक्का ट्रिक्स को डालना सीखो। कैसे मैं यार अपने एनआईटी त्रिची को सिक्योर किया था, आप लोग भी करो अपने अपने एग्जाम्स को, you know अच्छा रैंक लाओ, अच्छे कॉलेजेस में जाओ, अच्छा अपना जो है फ्यूचर आप लोग बनाओ। चलो बाकी तो बस यही बात है। तो यार I hope आपको tricks and cheat codes की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और शेयर करना मत भूलना अपने बाकी सारे फ्रेंड्स के साथ में, ताकि वो भी इस प्लेटफॉर्म का मजा उठा सके। बाकी तो बस बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ इस वीडियो में जुड़ने के लिए, बने रहिए यार।